आज हम बनाएंगे घर पे रखे हुए कुछ चीज़ों से बेकरी से भी अच्छे kaju biscuit, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में और देखने में भी बहुत ही फैंसी लगते हैं। तो फ्रेंड्स, इस biscuit को बनाना बहुत ही आसान है। नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ सब बहुत ही अच्छे होंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, इस biscuit को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले इस biscuit या फिर कुकीज़ को बनाने के लिए एक बड़ी सी मिक्सिंग बोल लेंगे और इसमें हम डालेंगे हाफ कप देसी घी। इस biscuit को हम घी से बना रहे हैं, आप इसके जगह पे बटर भी ले सकते हैं। और यहाँ पे देख पा रहे होंगे जो घी है वो हल्का सा जमा हुआ होना चाहिए। मैंने इसे निकाल के फ्रिज में रख दिया था थोड़ी देर के लिए, जिससे ये थोड़े से जम गए हैं। अब हम यहाँ पे हाफ कप ही पिसी हुई चीनी इसमें डाल देंगे। इस तरीके के biscuit जो है बच्चों को बहुत ही पसंद आता है और वो मार्केट से लेके आते हैं हम, बट आप अगर इसे एक बार बना लेंगे घर पे तो आप मार्केट से कभी ये biscuit नहीं लाएंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए घी और चीनी को बहुत ही अच्छे से हमें यहाँ पे बीट करना है। मैं यहाँ पे हैंड विस्क की मदद से इसे बीट कर रही हूँ। लगभग 4 से 5 मिनट हमें इसे इसी तरीके से मिक्स करना है। आप यहाँ पे इलेक्ट्रिक बीटर का यूज़ कर सकते हैं, उससे ये जो काम है बहुत ही आसान हो जाएगा। तो मैं इसे बहुत ही अच्छे से बीट करूँगी तब तक जब तक कि बिल्कुल इस तरीके से देखिए ये सॉफ्ट सा ना हो जाए और बिल्कुल इसका कलर देखिए वाइट सा हो गया, बहुत ही फ्लफी सा हो गया है। अब हम यहाँ पे डालेंगे 1 कप मैदा। आप इस biscuit को आटे से भी बना सकते हैं या फिर आप आधा आटा आधा मैदा ले सकते हैं। इसके साथ मैं यहाँ पे डाल रही हूँ 1 छोटी चम्मच के करीब बेकिंग पाउडर। बेकिंग सोडा मैं यहाँ पे नहीं डाल रही हूँ। और इसके साथ मैं इसमें डाल रही हूँ ये कस्टर्ड पाउडर। यहाँ पे डब्बा ख़त्म हो गया था तो मैंने लगभग 1 चम्मच से 1.5 चम्मच के करीब डाला। आप यहाँ पे 2 चम्मच भी ले सकते हैं, इससे biscuit का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अब मैं यहाँ पे थोड़े से इसमें टुकड़ा काजू डाल रही हूँ, बिल्कुल बारीक बारीक चॉप करके यहाँ पे काजू आप इसमें ऐड करें, नहीं तो जब biscuit को आप बेलेंगे तो ये फट जाएंगे। अब हम हल्के हाथ से इसे इस तरीके से देखिए मिक्स कर लेंगे। बहुत प्रेशर डाल के हमें इसका जो आटा है वो नहीं लगाना है। तो इस तरीके से देखिए मिक्स हो चुका है, बट ये अभी काफ़ी ड्राई है। तो 2 से 3 चम्मच हम यहाँ पे नॉर्मल दूध इसमें डालेंगे। बिल्कुल भी ज़्यादा दूध ना डालें, नहीं तो फिर ये गीला हो जाएगा। तो एक एक चम्मच करके यहाँ पे आप दूध इसमें डालें और इस तरीके से सारे जो आटे हैं उसे हम इकट्ठा कर लेंगे इस तरीके से। अब इसे हम बेलेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक प्लास्टिक सीट ली है, इसी के ऊपर हम इसे बेलेंगे। डायरेक्ट आप इसे प्लेटफॉर्म पे ना बेलें, आप इसके नीचे बटर पेपर भी ले सकते हैं ऊपर और नीचे, इससे ये बहुत ही आसानी से आप बेल पाएंगे। तो इस तरीके से हमें इसे बेलना है, थोड़ा सा थिक रखना है जिस तरीके से हम पराठा बनाते हैं। तो इस तरीके से देखिए मैंने बहुत ही हल्के हाथ से इसे बेल लिया है और अब मैं थोड़ा सा इसके ऊपर दूध लगा रही हूँ, इस तरीके से फैला लूँगी दूध को।
अगर आपको मेरी recipes अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें। तो फ्रेंड्स देखिए, अब मैं इसके ऊपर भी जो टुकड़ा काजू है उसे इस तरीके से डाल दूँगी और पूरे तरीके से अच्छे से फैलाने के बाद हल्का सा हम इसके ऊपर इस तरीके से बेलन चला देंगे, जिससे ये जो काजू के टुकड़े हैं बिल्कुल इसमें चिपक जाए। अब हम biscuit को कट करेंगे तो इसे हम बिल्कुल एक चकोर सीट में बनाना है। तो इस तरीके से जो साइड का हिस्सा है चारों तरफ से हम थोड़ा थोड़ा इस तरीके से हटा लेते हैं और biscuit को आप अपने पसंद के अनुसार कोई भी शेप दे सकते हैं। और जो एक्स्ट्रा ये साइड का हिस्सा है इसे हटा लेंगे, बाद में हम इससे biscuit बना लेंगे। अब ये देखिए, आप जिस भी साइज़ का biscuit बना सकते हैं, बनाना चाहते हैं, उस तरीके से आप इसे कट कर लें। तो बहुत ज़्यादा बड़ा मैं यहाँ पे नहीं रख रही, छोटे छोटे रेक्टेंगल शेप में मैं इसे रख रही हूँ इस तरीके से। देखिए, अवन को मैंने प्रीहीट होने के लिए रख दिया है। आप इस biscuit को गैस पे भी बना सकते हैं। अब हम ट्रे में इस तरीके से biscuit को अरेंज कर लेंगे। अगर आपको इस तरीके के और भी biscuit की recipe चाहिए, आटे के biscuit या फिर कोई भी biscuit, तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। तो सारे biscuit को जितना भी आ सकता है ट्रे में मैंने उसे लगा लिया। सारे biscuit के बीच में थोड़ा थोड़ा गैप रखिएगा, नहीं तो ये बेक होने के बाद बिल्कुल चिपक जाएंगे आपस में। biscuit को लगभग 180 डिग्री पे हमने इसे लगभग 35 मिनट के लिए बेक किया है और आप देख पा रहे होंगे biscuit का बहुत ही अच्छे से कलर आया है ऊपर में और बहुत ही अच्छे से ये बेक हुआ है। अब ये काफ़ी गर्म है तो आप इसे ज़बरदस्ती ना निकालें, नहीं तो ये टूट जाएंगे। बहुत ही हल्के हाथ से मैं आपको इसे निकाल के एक दिखाती हूँ कि ये नीचे से कैसे बेक हुए हैं। तो बहुत ही अच्छे से बेक हुआ है, आप देख पा रहे होंगे biscuit का टेक्सचर नीचे से बहुत ही अच्छे से बेक हुआ है और कलर बहुत ही परफेक्ट आया है। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप हर biscuit घर पे बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। बहुत ही easy recipe, आपसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए सारे biscuit हमने बेक कर लिए और ये देखने में बहुत ही अच्छे लग रहे हैं, खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी बना है। और इस तरीके से बना के biscuit या फिर कुकीज़ आप किसी को गिफ्ट भी कर सकते हैं। और जो बचे हुए आटे थे बाद का, उसे हमने इस तरीके से गोल गोल कुकीज़ बना लिए हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये recipe biscuit की थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल पे अगर फर्स्ट टाइम आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं आपको एक biscuit को तोड़ के दिखाती हूँ, इसका जो क्रिस्पीपन है वो किस तरह का है, कितना खास्ता बना हमारा ये biscuit. आप देख पा रहे हो इसका अंदर का जाली। ऐसे biscuit बना के आप लंबे टाइम तक स्टोर भी कर सकते हैं एयर टाइट कंटेनर में। ये बहुत दिनों तक बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। और ये देख पा रहे होंगे किस तरीके से बिल्कुल इसका चूरा बन जा रहा है। तो बहुत ही अच्छे biscuit बने, आपसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं इसी तरह की और भी recipes के साथ। तब तक के लिए thank you, bye.